हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? तो बता दें कि akshay Kumar की आने वाली फिल्म Bachchan Pandey का ट्रेलर रिलीज कर दिया गया है। ट्रेलर बहुत ही कमाल का कट किया गया है, क्योंकि ट्रेलर के अंदर की स्टोरी क्या होने वाली है इसके ऊपर बहुत ज़्यादा ध्यान दिया गया है डायरेक्टर और प्रोड्यूसर के द्वारा। बता दें कि स्टार्टिंग सीन में ही हमें कृति सेनन और arshadwarsi दिखाया जाता है, जहां पे ये दोनों एक फिल्म बनाने वाले हैं, जहां कृति सेनन सजेस्ट करती है कि वो बागवां के Bachchan Pandey पे फिल्म बनाना चाहती है। वहीं arshadwarsi बताते हैं कि Bachchan Pandey कोई आम इंसान नहीं बल्कि एक किलर, मतलब एक रावण है, जिसका दिल तो पत्थर का है ही, उसकी आंख भी पत्थर की है, जो कि हमें ट्रेलर और पोस्टर में भी साफ दिखती है। आगे हमें सीन दिखाया था जहां akshay Kumar के लुक को पूरा दिखाया जाता है, जहां पे akshay Kumar एक अच्छा खासा डायलॉग मारते हैं, जो कहते हैं कि भौकाल बनाए रखने के लिए भय बनाए रखना जरूरी होता है। उसके बाद पूरा ट्रेलर स्टार्ट होता है, जहां पे akshay Kumar को हथौड़ी से मारते हुए दिखाया जाता है। बता दें कि इस सीन को देखने के बाद हथौड़ा हथौड़ा सिंह का याद आ जाता है, जो एक वेब सीरीज में जिन्होंने हथौड़ा से ही लोगों को मारते थे। आगे सीन में हमें इंट्रोड्यूस किया जाता है, जहां पे बताया जाता है कि Bachchan Pandey के कितने सारे लोग हैं जो उनके लिए काम करते हैं। पहला इंट्रो होता है कांडी का, जो कि सिर्फ कांड करते हैं, जो कि आपने सीन में देखा ही होगा। दूसरा बंदा होता है पेंडुलम, जिसपे थोड़ा सा मुझे शक होता है कि ये बंदा थोड़ा सा हटके भी रहता है। पेंडुलम की कहानी दिखाया जाता है कि उसे सिर्फ प्यार और लफड़े से ही मतलब होता है। तीसरा बच्चा जो है वो बफर चाचा है। बफर चाचा का काम होता है सिर्फ बफरिंग करना, इसीलिए उनका नाम बफर चाचा रखा गया है। आगे सीन में दिखाया था जहाँ पे कृति सेनन और arshadwarsi दोनों उनसे मिलते हैं और बताते हैं कि वो उन पे एक बायोपिक बनाने जाते हैं, जैसे कि सत्या, गैंग ऑफ वासेपुर, उसी प्रकार से वो Bachchan Pandey पे एक फिल्म बनाना चाहते हैं, एक बायोपिक बनाना चाहते हैं, जहाँ पे Bachchan Pandey ये सुनने के बाद वो तैयार हो जाते होंगे। और आगे के सीन में बताया जाता है कि Bachchan Pandey अपना इंटरव्यू देते हैं और बताते हैं कि वो Bachchan Pandey क्यों बने। वो Bachchan Pandey इसलिए बने क्योंकि उसके पास पैसे नहीं थे और उसके डैड जो थे वो कैंसर के लास्ट स्टेज पे थे। बाद में वो हंसने भी लगते हैं क्योंकि वो एक जोक हो। अगले सीन में हमें पंकज त्रिपाठी को दिखाया जाता है, जो कि ये सारे ग्रुप का गुरुजी होते हैं, जिनका नाम होता है भावेश सर। एक सीन में दिखाया जाता है जहाँ पे एक वायरल फोटो जो थी, जो कि वायरल मीम भी बन गया था, वो फोटो और वो मीम्स को भी इस ट्रेलर में दिखाया गया, जहाँ पे akshay Kumar गुरुजी को प्रणाम करते हैं और यहाँ पे एक अच्छा सा एक मीम्स को यूज़ किया गया है इस फिल्म में। आगे ट्रेलर में हमें जैकलिन फर्नांडिस को दिखाया जाता है, जो, जो कि अक्षय सोफिया का रोल प्ले कर रही है। बता दी जाए बता दूं कि आगे बताया जाता है कि सोफिया का जो मर्डर है वो खुद akshay kumar ने किया है। ये जो है arshadwarsi कहते हैं, हो सकता है ये झूठ हो, ये शायद अफवाह फैलाई गई हो, शायद उसका खून किसी और ने किया हो और उसका बदला जो है akshay kumar ले रहे हैं। क्योंकि पूरी ट्रेलर में हमें bachchanpandey की स्टोरी क्या होने वाली उसे क्लियर नहीं किया गया। स्टार्टिंग से कि लास्ट तक bachchanpandey कहते हैं एक्चुअली में bachchanpandey बनने का उसका एक अलग रीजन होगा जो कि हमें बताया नहीं गया है ट्रेलर में। हो सकता है उसकी गर्लफ्रेंड के मर्डर से रिलेटेड ऐसा स्टोरी हो जिसके बाद वो बदला लेने के ऊपर उतर जाते होंगे, क्योंकि ये जो रियल स्टोरी थी उन्हें हमें दिखाया ही नहीं गया। Just as a comedy role और एक कॉमेडी वे में एक करेक्टर को इंट्रोड्यूस करने में ही पूरा ट्रेलर को लग गया। फिल्म की एक ही साइड को देखने को मिला है जहां पे हमें कॉमेडी सिर्फ देखने को मिला है, लेकिन अगली साइड जो कि इस ट्रेलर में हमें बताया ही नहीं गया कि क्यों bachchanpandey bachchanpandey बना है, इसके ऊपर पूरी फिल्म बेस्ड होने वाली है। लास्ट सीन में हमें दिखाया जाता है जहां पे कृति सेनन और arshadwarsi को उनके लोग जो है मारते हैं और लास्ट में akshay kumar जो है हथौड़ी लेके कृति सेनन पे इन दोनों पे वार भी करते हैं। तो हो सकता है ये सीन जो लास्ट में दिखाया गया है वो स्टार्टिंग सीन होगा जब arshadwarsi और कृति सेनन इन लोगों से इंटरव्यू मांगने के लिए आए होंगे, क्योंकि स्टार्टिंग में आए होंगे तो थोड़ा सा लफड़ा हो गया होगा। वो सीन जो है ये इन्होंने ट्रेलर के लास्ट में डाल दिया है। तो एक्चुअल में ट्रेलर को बहुत अच्छा कटिंग किया गया है जिससे सस्पेंस अभी बना हुआ है कि bachchanpandey bachchanpandey बने क्यों। सिर्फ हमें कॉमेडी कैरेक्टर को दिखाया गया है, कैरेक्टर इंट्रोड्यूस कराया गया है और पूरी स्टोरी होने क्या वाली है उसके ऊपर ज़्यादातर फोकस नहीं। तो देखते हैं मूवी आने के बाद, क्योंकि मूवी जल्द ही अगले महीने ही रिलीज होने वाली है, तो हम इसे देखने के बाद पता चलेगा कि मूवी में हमें क्या दिखाते हैं, bachchanpandey की असली स्टोरी है क्या, bachchanpandey bachchanpandey क्यों बना, ये सारा हमें क्लियर वहाँ हो जाएगा। लेकिन ट्रेलर कटिंग जो है वो कमाल की है, जो कि हमें सस्पेंस में छोड़ता है कि bachchanpandey bachchanpandey बना क्यों। और साथ ही साथ यदि ट्रेलर पर ज़्यादा ध्यान नहीं देखते हैं, ओवरऑल देखते हैं, तो हमें लगता है कि ये comedy movie होने वाली है, जो कि लग भी रही है comedy movie. लेकिन इसके साथ मुझे एक अलग पहलू भी दिख रहा है जो कि ट्रेलर में हमें नहीं दिखाया गया कि उसकी गर्लफ्रेंड की उसकी स्टोरी और वो बंदों को मार क्यों रहा है, जो कि ला-, एक सीन में भी दिखाया जाता है जो सामने बंदे मार रहे हैं वो भी एक टाइप से विलन ही लगता है। तो आप इस मूवी के लिए कितना एक्साइटेड है कमेंट करके बताइए, और मेरा रिव्यू कैसा लगा उसके ऊपर भी कमेंट करिए। Thank you दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।